सिर्फ एक बर्फ़ी में आपको तीन तीन बर्फ़ियों का टेस्ट आने वाला है। Hi everyone, welcome back to Priyanka recipe book. आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ऐसी यूनिक मिठाई की recipe जिसको देखने के बाद आप सारे पुराने तरीके भूल जाओगे और हर बार इस बर्फ़ी को आप ऐसे ही बनाना चाहोगे। आप देख सकते हो इसके पीसेस कितने परफेक्ट निकल कर आए हैं और आप भी इसको ऐसे बना सकते हो। अगर आप इसको फर्स्ट टाइम भी बनाओगे ना तो भी इसी तरह से ये मिठाई बनकर तैयार होगी। आप देख सकते हो दोनों साइड से देखिए कितना बढ़िया इसका प्रॉपर जो है शेप आया है निकल कर। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें एक कप बेसन ऐड करेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, आज इस मिठाई को हम बेसन से बनाने वाले हैं, पर इसमें एक और सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हम ऐड करेंगे जिससे कि मिठाई में जो है बिल्कुल अलग टेस्ट आने वाला है। यहाँ पर हमें बेसन को थोड़ा सा रोस्ट करना है। गैस का फ्लेम लो रखें। आप स्टार्टिंग में थोड़ा सा हाई कर सकते हो, पर बाद में आप जब अच्छे से कढ़ाई गर्म हो जाए ना, उसके बाद आप इसको लो करके इस तरह से लगातार चलाते रहिएगा जिससे कि बेसन अच्छे से रोस्ट हो जाए। यहाँ पर आपको एक और बात का ध्यान रखना है कि बेसन को आपको कलर नहीं चेंज करना है, सिर्फ भूनना है। अब आप ये कहोगे कि बेसन को हम कैसे पता चले कि ये भुन गया है। देखो, जब स्टार्टिंग में मैंने बेसन डाला था तो कितना सारा था क्वांटिटी, पर जैसे जैसे मैं इसको भून रही हूँ, इसको मुझे चलाते हुए तीन चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हो इसकी क्वांटिटी कितनी कम हो गई है। बस यही वो स्टेज है जब तक हमें इसको चलाना है। उसके बाद हम क्या करेंगे, गैस को ऑफ कर देंगे। अब इस बर्फ़ी को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैं सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड कर रही हूँ, डेसिकेटेड कोकोनट। तो एक कप मैंने यहाँ पर नारियल का बुरादा इसमें ऐड किया है और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि गैस को आपको बंद करके ही नारियल का बुरादा इसमें ऐड करना है। और अब इसको भी हम हल्का सा रोस्ट पन कर लेंगे जिससे कि इसका कच्चापन निकल जाए। ये देखिए, ज़्यादा नहीं करना है इसको, सिर्फ एक दो मिनट तक ही हम इसको चलाएंगे ऐसे। और अब इसको हम गैस से उतार कर साइड से एक प्लेट में निकाल लेंगे और यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम फैला देंगे जिससे कि ये ठंडा हो जाए। और अब हम क्या करेंगे, जब तक ये मिक्सचर ठंडा हो रहा है, जिसमें भी आपको मिठाई को या बर्फ़ी को सेट करना है उसको आप पहले से ही घी से ग्रीस कर ले, जिससे कि जब आप इसको सेट करोगे ना तो फटाफट से आपको ये जो है इस तरह से ग्रीस मिलेगा और फटाफट से बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाएगी। ये काम हमें पहले ही कर लेना है। तो चलिए अब चलते हैं गैस की ओर। तो फिर से मैंने उसी कढ़ाई को ले लिया है और अब हम उसी कप से इसमें एक कप चीनी ऐड करेंगे और गैस को हमें लो ही रखना है।
और उसी कप से आधा कप पानी इसमें डाल देंगे। अब यहाँ पर हमें कोई जो है ज़्यादा तार वार की चाशनी नहीं बनाना है, बस चीनी को अच्छे से मेल्ट हो जाने देना है। ये देखिए तीन चार मिनट लगते हैं और चीनी फटाफट से मेल्ट हो जाएगी। गैस का फ्लेम आप लो ही रखें, वरना जो है ना पानी सूख जाएगा और चीनी जो है पूरी तरह से मेल्ट नहीं होती है। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाएगी तो यहाँ पर हम येलो वाला food कलर इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, या आप इसमें केसर के धागे भी ऐड कर सकते हो, उससे भी बहुत अच्छा कलर आ जाता है। तो देखिए अब यहाँ पर मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से जब गुलाब जामुन की जो चाशनी होती है ना, बिल्कुल हल्का सा तार आपका जो है बनेगा नहीं, टूट जाएगा। देखो इस तरह से दिख रहा है ना आपको तार, बस ऐसे ही चिपचिपी हमें चाशनी तैयार कर लेनी है और अब गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। और जो बेसन और कोकोनट का मिक्सचर ऐड किया है ना, हमने तैयार किया है, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर आपको गैस को बंद करके ही ये मिक्सचर को ऐड करना है और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से आपको पूरा मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जैसे ही मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम गैस को ऑन कर देंगे और ऑन करने के बाद इसको इस तरह से थोड़ा सा हम चलाएंगे। ये देखिए जब मिक्सचर थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे घी। तो यहाँ पर हमने जिस कप से बेसन और डेसिकेटेड कोकोनट लिया है उसी कप से मैंने यहाँ पर आधा कप घी लिया है। तो यहाँ पर देखिए आपको घी एक बार एक साथ में सारा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके हम इसमें घी ऐड करते जाएंगे और इस बेसन को हमें इस तरह से भूनना है। एक साथ में सारा नहीं डालें आप, वरना जो है ना घी ज़्यादा लगेगा। आप थोड़ा-थोड़ा करके इसमें घी डालें, इससे जो है ना बेसन में घी बहुत ही कम यूज़ होता है फ्रेंड्स। ये देखिए मैं इसको चला रही हूँ और जैसे ही मैंने घी ऐड किया था ना वैसे ही मिक्सचर जो है कढ़ाई से छूटने लगा है। इससे बेसन अच्छे से भुन जाएगा और बर्फ़ी में जो है ना बेसन का कच्चापन नहीं रहेगा। तो देखिए दूसरा चम्मच भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है और ये देखिए लगातार इस तरह से ये चला रही हूँ और जो किनारों से लग रहा है ना इसको भी आपको इस तरह से निकाल लेना है। ये देखिए और अब इसमें घी ऐड करेंगे। तीसरा चम्मच भी मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। ये देखिए इससे बर्फ़ी का कलर भी नहीं चेंज होगा और बढ़िया इसमें कलर भी आएगा। येलो कलर पूरा अपना जो है बरकरार रहेगा इसमें। अगर आप पहले से ही जो है इसमें घी ऐड कर देते तो कलर है ना पूरा चेंज हो जाता बेसन का, पर इससे कलर बिल्कुल भी नहीं चेंज होता है। जैसा हमने कलर येलो जो है इसमें ऐड किया है, जैसा कि मैंने पहले ही वीडियो में दिखाया था, वैसे ही बर्फ़ी का जो है कलर आएगा निकल कर और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से आप बर्फ़ी बनाओगे ना तो आपको इसमें बेसन की बर्फ़ी और मैसूर पाक का भी टेस्ट आने वाला है। ये देखिए आप देख सकते हो जैसे जैसे इसमें आप घी ऐड करोगे ना ये इस तरह से जो है जो है फूल जाएगा। और जब ये इस तरह से हो जाए तो हम इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड कर देंगे, जिससे कि बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है बर्फ़ी में। ये देखिए, और देखिए अब हम इसको देखेंगे इस तरह से गोली बनाकर। ये देखिए कितनी जो इस तरह से जब गोली बन जाए मतलब कि बर्फ़ी सेट होने के लिए तैयार हो गई है। तो चलिए सात आठ मिनट तक मैंने इसको रोस्ट किया था और अब हम इसको सेट करेंगे। तो चलिए मोल्ड में इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए अच्छे से इसको फैला देना है और अब इसको हमें पूरा ठंडा नहीं करना है, सिर्फ पाँच मिनट तक हम इसको ऐसे ही छोड़ देंगे। और जैसे ही पाँच मिनट हो जाए उसके बाद इसमें हम इस तरह से कट लगा देंगे। ध्यान रखिए आपको इसमें थोड़ा गरम गरम में ही इस तरह से कट लगाने हैं। इससे क्या होगा, बर्फ़ी बहुत अच्छे से, क्योंकि ज़्यादा कड़क हो जाएगी तो पीसेस अच्छे से नहीं निकल कर आएंगे, इसलिए आपको इस बर्फ़ी को ऐसे ही जो है छोड़ देना है कट करने के बाद। और अब यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह से ये सरिये का यूज़ किया है, इससे बहुत बढ़िया अच्छे से पीसेस निकल कर आते हैं, जैसे कि मैं हर वीडियो में मेरे बताती हूँ। ये देखिए आप स्केल का यूज़ भी कर सकते हो पीसेस कट करने के लिए। इसको जब ठंडी हो जाए ना, जब इसके पीसेस निकालना, तो देखिए कितने परफेक्ट पीसेस निकल कर आए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया जो है हमारी बेसन की बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है, besan coconut barfi. अब हम इसको पूरा ठंडा होने के बाद इसके पीसेस निकालेंगे। तो देखिए मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी खस्ता और माउथ मेल्टिंग बर्फ़ी बनकर तैयार हुई है और आप भी इसको इस तरह से बना सकते हो। ये देखिए, तो चलिए अब इन पीसेस को मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। देखिए कितने इजीली जो है इसके पीसेस निकल रहे हैं। ये ये देखिए। तो फ्रेंड्स आप इस बेसन की बर्फ़ी को एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि मेरी आज की ये मिठाई की recipe आपको कैसी लगी। और मेरे साथ जुड़ने के लिए, नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में और एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching friends.